ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि सवाल सत्ता से, जैसा आपने कहा कि ये एंटी सोशल मीडिया हो, फिर जनता के ख़िलाफ़ जिस तरह से एक मुहिम चलाई जा रही है चैनलों की तरफ से और नफ़रत का जहर जिस कदर घोलने की कोशिश की जा रही है, तो ये कहाँ जाकर रुकेगा, ये कहाँ तक नफ़रत का खेल खेला जाएगा? अभी फ़िलहाल तो जैसे लॉकडाउन का मामला भी आया, इसमें देखा कि हम मज़दूर सड़क पर चलते चलते मर गए, लेकिन हम इसके लिए भी नेहरू और गांधी को जिम्मेदार ठहराने की जो कोशिश की जा रही है इस मीडिया पर, ख़ासकर भारत की मीडिया पर, क्या कहेंगे?
देखिए, ये <clears throat> इसमें एक बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग ट्रेंड है। मैं पहले मैं भी समझता था कि ये कोई नया चीज़ है, ये कोई नई चीज़ नहीं है। अब देखिए, हम लॉकडाउन जैसा माहौल कुछ दो कुछ साल पहले देखे थे 1975 में, जब इमरजेंसी हुई थी, तब भी एक अंदाजे से मिसेस इंदिरा गांधी ने 7000 जर्नलिस्टों को अरेस्ट किया था सिर्फ 18 महीने में। उस बैकग्राउंड से आप देखेंगे तब भी सरकार के खिलाफ कुछ भी नहीं लिखा जा सकता था, लेकिन उसके लिए कानून था। आजकल भी वो माहौल है, लेकिन उसका कानून नहीं है, मतलब ओपनली बोलते नहीं हैं लोग। तो हमें ये समझना चाहिए कि सिर्फ एक ही फर्क है मिसेस गांधी की इमरजेंसी में और आजकल की ज़िंदगी में, कि मिसेस गांधी के टाइम में ये इतना कम्युनल नहीं हुआ था। ये दो दो जाति जनजाति और धर्म के बीच में इतना जो फासला था वो उतना नहीं था, लेकिन वो एंटी पीपल था। आपको समझना चाहिए, इमरजेंसी भी गरीब के खिलाफ ही था। इमरजेंसी कोई गरीब के फेवर में नहीं था। हाँ, इमरजेंसी के बाद जो दो तीन डिसीजन लिए गए, for example bank nationalisation, private bank banks होते थे, उनको मिसेस गांधी ने लेके उनको पूरा गवर्नमेंट बैंक बना दिया। वो गवर्नमेंट बैंक बनने के बाद ही छोटे से छोटे गांव में बैंक के ब्रांचेस खुले, नहीं तो नहीं खुलते थे पहले। ये एक। दूसरा, ये जो राजा महाराजा थे उनका पूरा ज़मीन लेके उनको प्रीवी पर्स देने का, मतलब एक इंसेंटिव देने का, इजाफा देने का एक सिस्टम था, समझिए, उसको उन्होंने बंद कर दिया ये। और तीसरा, लैंड रिफॉर्म, गरीब को लैंड देना, ग्रांट देना गवर्नमेंट से, वो उन्होंने किया। और बड़े पैमाने पर लोगों को कर्जा दिलाया, वो एक किया। ऐसे कुछ काम उन्होंने किया, लेकिन वो सब इमरजेंसी के बाद की काम है, क्योंकि उनको मालूम हो गया इमरजेंसी में कि एक डंडे से नहीं चलता सरकार, और उनको मालूम होना लेट हो गया क्योंकि उन्होंने न्यूज़पेपर्स बंद किया था।
अब अगर मोदी साहब अपने खिलाफ की बात सुनना नहीं चाहेंगे, वो पसंद नहीं करेंगे, आजकल वो क्या कर रहे हैं, कल ही दो पत्रकारों के ऊपर केस हुआ है, एक आकार पटेल और एक विनोद दुआ। क्यों हुआ है? क्योंकि वो सरकार की <clears throat> निंदा करते हैं, विरोध करते हैं, सरकार की पॉलिसीज़ के बारे में बात करते हैं। अगर आपने विनोद दुआ की शो देखी होगी, विनोद दुआ क्रिटिसाइज करते हैं लेकिन गाली गलौज नहीं करते हैं, बहुत डिसेंट लैंग्वेज से वो बात करते हैं। और आकार पटेल भी, आकार पटेल में सिर्फ यही कहा कि दलितों को वो काम करना चाहिए जो अमेरिका में निग्रोज कर रहे हैं, जो काले लोग कर रहे हैं। अगर आप इतना भी विरोध सह नहीं सकते हैं, अगर आप इतना भी क्रिटिसिज्म को हजम नहीं कर सकते हैं, उनको सब बंद करेंगे आप, उनके खिलाफ केस करेंगे, कल वो इतना उल्टा आपको इफेक्ट हो जाएगा कि अगर आपका कोई प्रोजेक्ट, कोई स्कीम कंप्लीटली फेल हो जाए, कोई आपके, आपको बोल के आके नहीं बोलेगा कि ये फेल हो गया, क्योंकि सब आपके फॉलोअर्स हैं, वो आपको सिर्फ अच्छा ही बोलना चाहेंगे, वो आपके <clears throat> मुंह पर आके बोलेंगे कि आपने बहुत अच्छा काम किया लेकिन वो गांव तक गया नहीं, गरीबों को मिला नहीं। तो ऐसा लगेगा कि मैं अच्छा बहुत कर रहा हूँ, लेकिन हालांकि उसका इफेक्ट ये होता है कि वो गरीबों तक जाता नहीं है, या तो वो सिर्फ एक पार्टी की तरफ तक रह जाता है या फिर गांव में जो बहुत बड़े लोग हैं उन तक रह जाता है। उनको छोड़ के गरीब तक जाने के लिए कोई स्कीम आप करेंगे और वो कैसा चले वो आपको कहाँ से मालूम होना चाहिए? वो तो आपका डिपार्टमेंट आपको नहीं बोलेगी, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट तो आके नहीं बोलेगा कि साहब इसमें प्रॉब्लम है, इंडिपेंडेंट मीडिया ही आपको बोलेगी। और अगर आप दुनिया के सबसे बड़े डेमोक्रेसीज को देखेंगे, सबसे बड़ा डेमोक्रेसी पूरी दुनिया में ग्रीस में चलता है, वो 1200 साल से वहाँ डेमोक्रेसी है समझिए। उसके बाद से बहुत बड़ी डेमोक्रेसी, अच्छी डेमोक्रेसी बोले तो इंग्लैंड का डेमोक्रेसी है जो 900 साल से चल रहा है। उसके बाद हमको मिलेगा बहुत से European states like Finland, Sweden, Switzerland, France, Germany, यहाँ 300-400 साल से डेमोक्रेसी चल रही है। अमेरिका में 275 या 280 साल का डेमोक्रेसी है समझिए। हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी के हिसाब से हम बहुत छोटे हैं। हम अपनी परंपरा से, हमने अपनी धरोहर से बहुत बड़े होंगे, 5000 साल की कंट्री हो सकती है, लेकिन डेमोक्रेसी की हद तक हम बहुत सिर्फ 17 साल के हैं। अभी हमको बहुत सीखना है, आगे जाना है। और हमारा इलेक्शन सेंट्रिक डेमोक्रेसी है। एक बार बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था कि आप वोटर मत बनो, आप सिटीजन बनो। आप सिर्फ वोट डालने तक आपका जिम्मेदारी नहीं है। सरकार कैसे चलाए और सरकार में क्या बात हो क्या नहीं हो वो भी आप बोले। सरकार चलाने वाले ले आपसे आके मशवरा लें कि हम क्या करेंगे बोलिए। तो सिटीजनरी नहीं हो पा रही है, वोटर्स हो रहे हैं। वो एक, मैं तो बोलता हूँ ये जब कोई बच्चा बड़ा होता है तो पहले उसका दांत निकल आते हैं, बाद में वो चलने लगता है, बाद बोलने लगता है। तो ऐसा हमारे डेमोक्रेसी अभी काम काम कर रहा है, काम सीख रहा है। वो आप उसको परफेक्ट डेमोक्रेसी नहीं बोल सकते, लेकिन आप एक करेक्ट रूट में होना चाहिए। जहां तक 1947 से आज तक एक रूट पे डेमोक्रेसी चल रहा है, उसका बिल्कुल उल्टा रास्ते पे आप जाना शुरू करेंगे, इक्वालिटी को आप <clears throat> नज़रअंदाज करेंगे, आप माइनॉरिटी के खिलाफ दबाव डालेंगे, बिना कोई वजह उसको बदनाम करेंगे, बिना कोई वजह कोई वायरस के नाम के एक कम्युनिटी को आप अटैच करके बात करेंगे, और जो रास्ते में जो हड़ताल करने वाले उनको ले जा जा के आप टेररिस्ट एक्ट में बंद कर रहे हैं। <clears throat> बहुत से कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले बहुत ही एजुकेटेड बच्चे सिर्फ एक स्ट्राइक में जाने से उनके ऊपर यूएपीए, मतलब वो जो टेररिस्ट के खिलाफ, दहशतगर्दों के खिलाफ जो कानून लगाया जाता है, वो कानून उनके ऊपर लग रहा है। तीसरा, मीडिया को आप उसका गला घोट रहे हैं, इंडिपेंडेंट थिंकिंग आप अलाउ नहीं कर रहे हैं, क्रिटिसिज्म आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। बहुत से इंडिपेंडेंट मीडिया को गवर्नमेंट का सपोर्ट देना आपने बंद किया है। चौथा, जो इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस जिस पे हम नाज करते थे, for example in Election Commission of India, Supreme Court, हर देश का हर गरीब को लगता था कि अगर मैं सुप्रीम कोर्ट में जाऊंगा तो हर नाइंसाफ़ी के खिलाफ मैं जीत पाऊंगा, कोई भी कितना भी बड़ा आदमी हो मैं उसके खिलाफ दर्ज करूंगा और मेरी सुनवाई होगी, ऐसा लगता था। वो आजकल नहीं हो रहा है, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के लोग भी <clears throat> सरकार जो बोलता है ठीक उसी अंदाज पे चल रहे हैं। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो इंडिपेंडेंटली हर पार्टी को एक ही नज़र से देखता था, वो आजकल नहीं देख रहा है। वो जो रूलिंग पार्टी जो चाहती है उस डेट पे इलेक्शन फिक्स करना, उनके भाषणों के लिए टाइम देना, वो ऐसा वो कर रहा है बोल के ऐसे बहुत आजकल बहुत लोग बात कर रहे हैं। और कौन बात कर रहे हैं? जो बात करने की हक रखते हो, जो फॉर्मर जजेस हैं, जो बहुत बहुत बड़े लीडर्स हैं, जो रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर्स हैं, जो लेखक हैं, पोएट हैं, वो आजकल ये सब बात बोल रहे हैं। तो हमको समझना चाहिए कि हम कोई पार्टी के चक्कर में ना पड़े। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है डेमोक्रेसी में। देखिए आप, हम जब कोई पार्टी से अपने आप को अटैच कर सकते हैं, तब हमको लगने लगता है कि जब हमारी पार्टी आती है तो अच्छा हो जाएगा, जब दूसरी पार्टी आएगी तो बुरा हो जाएगा। और हमें यह भी लगता है कि जब हमारी पार्टी हो, अगर वो कुछ गलती भी करे तो हमको उनको माफ़ करना चाहिए, जो दूसरी पार्टी अच्छी भी कोई करे तो हमको उनको गाली देना चाहिए। वो एटीट्यूड गलत है। देखिए, हर काम को सिर्फ अपने उसी काम के हिसाब से हम उसको देखना चाहिए, हम उसका जजमेंट करना चाहिए। देखिए, फॉर एग्जाम्पल, ऐसे बहुत काम है जो कांग्रेस गवर्नमेंट ने किए जो अच्छे हैं, जैसे बहुत काम है जो कांग्रेस गवर्नमेंट ने किए जो बुरे हैं, और दूसरे ऐसे बहुत जो काम है जो बीजेपी गवर्नमेंट ने किया वो अच्छा है, ऐसा बहुत काम है जो बीजेपी गवर्नमेंट ने किया जो बुरा है। मैं आपको एक एक एग्जांपल देता हूँ। मेरे ख्याल से जो 1991 और 2004 दो टाइम पे मनमोहन सिंह या तो वो एडवाइज़र फाइनेंस मिनिस्टर थे या प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने जो ये इकोनॉमी को संभाला, अर्थव्यवस्था को संभाला, बहुत गिरने नहीं दिया। 2007 में भी रघुराम राजन और मनमोहन सिंह का जो टीम था वो अच्छे काम करे, वो एक। दूसरा IT revolution वो लोग लाए, प्राइवेटाइजेशन कुछ हद तक लाए, लिबरलाइजेशन लाए, सरकार को उन्होंने बहुत सिंप्लीफाई किया। और मनमोहन सिंह ने 30 नए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ बनाए, एक 10 आईआईटी आईआईएम बनाए नए, और आईआईएसईआर मतलब Indian Institute of Science Education and Research उनको 5 बनाए, और another 5 institutions School of Planning and Architecture बनाए, एक 10 लॉ कॉलेजेस लॉ स्कूल्स बनाए यूनिवर्सिटी। तो इन सब के बैकग्राउंड आप देखेंगे तो अच्छा लग, लगता है कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, लेकिन उन्होंने बहुत बुरा काम भी किया। फॉर एग्जाम्पल, हमारी देश की अर्थनीति, इकोनॉमिक पॉलिसी को हम डिसाइड करने से पहले हम वर्ल्ड बैंक के पास जाएंगे या डब्ल्यूटीओ के पास जाएंगे, उनका बात सुनेंगे। ये मनमोहन सिंह ने किया, ये बहुत गलत बात है। दूसरा, 2007 के बाद जिसने भी सरकारी नौकरी ज्वाइन किया उसको पेंशन नहीं मिलता, वो मनमोहन सिंह की सेकंड बहुत बड़ी गलती है मेरे ख्याल से। तीसरी बात यह है कि सरकारी संस्थाओं को वीक करके खासगी कंपनियों को बढ़ाया। फॉर एग्जांपल, अशोका होटल जैसा बहुत बड़ा सरकारी कंपनी को बेच दिया, और बेचने के थोड़े ही दिन में प्राइवेट कंपनी को बेनिफिट हुआ। टेलीकॉम क्षेत्र में सरकारी कंपनी को वीकन किया गया, खासगी कंपनियों को बहुत सपोर्ट मिला, ऐसे। और बीजेपी गवर्नमेंट में फॉर एग्जांपल कैशलेस इकोनॉमी का आप एक पाँच साल पहले 2017 से पहले कितने बार आप अपने कार्ड या मोबाइल ऐप लेके पेमेंट करते थे या पेमेंट लेते थे? बहुत कम। आजकल वो ऐसी आम हो गई है कि हर छोटा आदमी जिसके पास स्मार्टफोन है या फिर कोई कार्ड है वो कैशलेस ट्रांजैक्शन करता है। ये दूसरी बात है। तीसरी मैं बोलता हूँ आपको, ये बहुत ताज्जुब की बात है लेकिन सच है। तो ये जो फेडरल स्ट्रक्चर जो था इंडिया का, उसकी एहसास लोगों को हो रहा है, उनको महसूस हो रहा है कि there is this institution of India जिसके बारे में हम फिक्र करते हैं, जहां हम अपनी सुनवाई को लेके जा सकते हैं। ये अच्छी बात। मैं आपको इतना डिटेल में इसलिए बोल रहा हूँ कि कोई भी मीडिया, आप आज की मीडिया बोले या 1975 की मीडिया बोले या 1947 की मीडिया बोले, कोई भी मीडिया का मेन काम ये होता है कि वो लोगों के बीच में जाए और लोगों के समस्याओं को समझे और उनकी बात लेके जो सरकार तक पहुंचाए और एटलीस्ट लोगों में डिस्कशन तो हो। ये बात नहीं है कि जो सरकार हमसे कहती है उसको हम जांचे बिना, परखे बिना अच्छा उसको सर्टिफिकेट दे दें, वो बात नहीं है। मैं आपको दो एग्जाम्पल देता हूं छोटा। एक है मुद्रा स्कीम। मुद्रा स्कीम का मतलब है छोटे-छोटे तिजारत करने वालों को, व्यापारियों को, बिजनेसमैन को लोन देना। उसका एक ये था कि वो एमपी के लेवल पे एक कमेटी था उसका, और वो डिसाइड करता था कि किसको कर्ज देंगे किसको नहीं देंगे। उसका एक सजेशन एक बार आया था कि वो जो लोन है वो गांव के गरीब औरतों को दें, क्योंकि वो अपने अपने संघ बनाते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप बोल के, उनमें जो है अगर उनको देंगे तो कर्जा वापसी बहुत अच्छा होता है। हिंदुस्तान में सबसे अच्छा कर्जा वापसी का स्कीम है एसएचजी। एक सौ रुपये आप कर्ज देंगे तो नाइन्टी एट रुपीज़ वापस आ रहा है। ये हिंदुस्तान में और कोई भी स्कीमें नहीं है। हिंदुस्तान में सबसे कम जो कर्ज वापस आ रहा है वो इंडस्ट्री में आ रहा है। कभी-कभी तो कर्ज सरकार कर्ज मुफ्ती करती है, हजारों करोड़ों के तादाद से इंडस्ट्रीज को सरकार ने उनको माफ कर दिया है उनका कर्जा, हम्म, राइट ऑफ भी कर दिए है।
राइट ऑफ भी किए।
तो ये मुद्रा स्कीम के जो लोन है वो कोई कम कीमत नहीं है, वो दो लाख करोड़ की बात है। दो लाख करोड़ को गांव के गरीब औरतों को दिए तो वो नाइन्टी परसेंट वापस देते थे बोल के एक प्रपोजल था, उन्होंने उसको माना नहीं। आज मुद्रा स्कीम की नॉन परफॉर्मेंस एसेट एनपीए चालीस परसेंट तक है, मतलब सिर्फ साठ परसेंट लोगों ने वापस दिया है, चालीस परसेंट लोगों ने नहीं दिया है। This is one. Secondly, सेंट्रल गवर्नमेंट में एक स्किल डेवलपमेंट स्कीम बोल के बनाए। मतलब जो काम कर छोटे छोटे व्यापारियों को, काम करने वाले को, प्रोफेशनल्स को, फॉर एग्जांपल बाल काटने वाले को, टेलर को, प्लम्बर को, इलेक्ट्रिशियन को अपना काम सिखाना। ये इन्होंने क्या किया, ऑल इंडिया लेवल पे कुछ लोगों का टेंडर बुला के आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक ऐसे इंस्टीट्यूशन को वो काम दे दिया। अब वो लोग क्या करने लगे, सिर्फ कंप्यूटर ट्रेनिंग देने लगे, इंटरनेट रिलेटेड टेक्नोलॉजी का सिर्फ ट्रेनिंग देने लगे। तब तक क्या होता था, डिस्ट्रिक्ट्स में एक लीड बैंक बोल के होता था, वो एक job oriented skill development scheme चलाते थे। वो एक एक हफ्ते में दो दो सौ लोगों को ट्रेनिंग देते थे हर तालुक में।
अच्छा।
उनको अगर ये पैसा जाता था तो और भी अच्छी तरीके से वो काम कर लेते थे। वो नहीं हुआ, वो सिर्फ बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस को गया और वो सिर्फ डिस्ट्रिक्ट में ट्रेनिंग दिए और सिर्फ कंप्यूटर में ट्रेनिंग दिए। तो मैं इतना आपको क्यों बोलता हूँ, अगर हमारी मीडिया ने ऐसे चीज़ों पे गौर करके देखिए ये ऐसा हुआ है, ये नहीं हुआ है, ये हुआ है बोल के अगर सरकार को फीडबैक देते थे और सरकार अगर उसको मानती थी, तो या वो बीजेपी गवर्नमेंट हो या नॉन बीजेपी गवर्नमेंट हो, वो स्कीम ठीक से चलता था और बहुत गरीबों को फ़ायदा होता था। वो नहीं हुआ और सरकार का पैसा भी खर्चा हो गया। तो ये काम मैं समझता हूँ मीडिया का है और इसको बहुत ईमानदारी से मीडिया को करना चाहिए। ये एक बात है। दूसरी बात है कम्युनल हार्मनी की बात। देखिए, सेक्युलरिज्म को बहुत से लोग समझ नहीं हैं। मैं दो तीन बार दो तीन मौलानाओं से भी मेरी बात हुई है, धर्मगुरुओं से भी हुई है। बहुत से लोग समझते हैं कि सेक्युलरिज्म का मतलब है एंटी रिलीजन, मतलब धर्म के खिलाफ रहना। वो गलत है, वो ऐसा नहीं है। सेक्युलरिज्म की मायने ये हैं कि सरकार का कोई धर्म नहीं है, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट, सरकार धर्म के नाम पे किसी को आइडेंटिफाई नहीं करेगी, ये हमारा आदमी है, ये हमारा आदमी नहीं है बोल के सरकार नहीं बोलेगी। सरकार बोलेगी सब धर्म हमारे लिए एक है। तीसरी, सरकार की कोई स्कीम, सरकार की कोई कानून आदमी को उसके धर्म पे नाम पे नापा नहीं जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, कोई समझिए, अगर एक धर्म के आदमी हिंदुओं ने कोई चोरी किया और कोई दूसरे धर्म के मुसलमान ने या सिख ने या क्रिस्त ने या बौद्ध ने चोरी किया, सबको एक ही कानून लगेगा। इसका मायने सेक्युलरिज्म है। और सेक्युलरिज्म सिर्फ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से पैदा हुआ बोल के आप मत समझिए। हम वो बहुत बड़ी गलती करते हैं कि ऐसा एक बहुत बड़ा केस था राजनारायण वर्सेस इंदिरा गांधी, वहाँ जस्टिस सिन्हा ने बोला कि देखिए, हमारे जो संस्कृति के लिए, हमारे जो सिविलाइजेशन के लिए, हमारे जो डेमोक्रेसी के लिए अच्छे बातें हैं, वो हमको सभी को बहुत पहले से मालूम है। उनको हमने सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है। ये बात नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखने के बाद हम सेक्युलर हो गए, वैसा नहीं है। हिंदुस्तान पाँच हज़ार साल से सेक्युलर रहा है, हालांकि झगड़े होते रहे वो अलग बात है, लेकिन हिंदुस्तान के आदमी की दिल के भीतर हर दूसरे धर्म के आदमी को भाई कहने का, उसको गला लगाने लगाने का एक हुनर उसमें है पहले से। उसको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है कि ये सेक्युलरिज्म हो। मैं आपको बोलता हूँ सेक्युलरिज्म क्यों इम्पोर्टेंट है। अगर हम ये बोलते हैं कि हिंदुस्तान में जो माइनॉरिटी की हालत है, माइनॉरिटी को जो नाइंसाफ़ी हो रहा है, माइनॉरिटी के आदमी को जो मारा जाता है, माइनॉरिटी के आदमी को जो दहशतगर्द नाम दिया जाता है या चोर नाम दिया जाता है, अगर हम उसको नॉर्मलाइज करेंगे, मतलब हम उसको ठीक है ये ऐसा ही रहता है बोलेंगे, तो हम दूसरे देशों में मसलन पाकिस्तान या बांग्लादेश या बर्मा या श्रीलंका या कोई भी देश में वो अपने माइनॉरिटीज़ के साथ जो सुलूक करते हैं, हम उसको भी मानने पड़ेंगे।
हाँ।
एक छोटे एग्जाम्पल आप देखिए, श्रीलंका में सरकार है बुद्धिस्ट की, वहाँ की माइनॉरिटी है हिंदू। श्रीलंका का जो सिंहला मूवमेंट जो चल रहा था, जो श्रीलंका लिबरेशन के लिए जो तमिल टाइगर्स, मतलब liberation tigers of Tamil Eelam, L T T हम बुलाते, वो जो 20-30 साल वो लोग मुहिम लड़े, जंग लड़े, हालांकि वहाँ कुछ 10 लाख लोग मर गए नॉर्थ श्रीलंका में। वहाँ झगड़ा किनसे था? बुद्धिस्ट और हिंदुओं के बीच में था। बर्मा में किनसे किनसे झगड़ा है? बुद्धिस्ट और मुसलमानों के बीच में झगड़ा है। आयरलैंड में किनसे झगड़ा है? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच में झगड़ा है। जर्मनी में किनसे झगड़ा है? नाजीज और नॉन नाजीज के बीच में झगड़ा है। इसराइल और पैलेस्टाइन के बीच में क्या झगड़ा है? जू और मुसलमान के बीच में झगड़ा है, है ना। अगर हम ये मान के चलेंगे कि जो हमारे आज की सरकार है वो जो माइनॉरिटी के साथ जो सुलूक कर रहा है वो करेक्ट है, तो हमको श्रीलंका का अपने माइनॉरिटी के साथ जो वो सुलूक करते हैं, जो मारते हैं उनको, जो एलटीटी को पकड़ पकड़ के उन्होंने मारा है, हाँ, उसको भी हमको मानना पड़ेगा।
जस्टिफाई।
वो गलत है, इसलिए गलत है कि हर एक आदमी इंसान है, उसके अपने राइट्स हैं। अमेरिका में एक बहुत बड़ा निग्रो इंटेलेक्चुअल हुआ करता था, राइटर, उसका नाम था जेम्स बाल्डविन। वो बोलता था कि I am not your Negro.
आपने मुझे निग्रो बनाया, मैं अपने हिसाब से निग्रो नहीं हूँ, मैं अपने हिसाब से एक इंसान हूँ। I am a man by my own right and I have my own rights. मेरे अपने अधिकार हैं। आपने मुझे निग्रो बोल के बना दिया, मैं निग्रो बोल के पैदा नहीं हुआ, मैं एक इंसान बोल के। तो ये हमको या वो मुस्लिम क्वेश्चन हो या एससी क्वेश्चन हो या शूद्रा का क्वेश्चन हो, देखिए आप, इतनी मजाक की बात है ये, जब तक राजेंद्र साचार कमेटी नहीं बनी थी तो एक objective assessment of Muslim life in in this country हमको मालूम नहीं था। साचार कमेटी ने बोला कि कुछ जगहों पे मुसलमान की हालत ऐसा है कि एस सी एस टी के भी से भी बदतर है। और उन्होंने और भी एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट बोला कि मुसलमानों में जो जातीयता है, कास्टिज्म है, हम उसको नज़रअंदाज करते हैं। जो डिफरेंस अशरफ के बीच और गरीब के बीच है और जो ओबीसी मुस्लिम्स हैं उनका जो हालत है हम उसको नज़रअंदाज करते हैं बोल के वो दो बात बोले। तीसरी बात मैं बोलता हूँ आपको, अगर पहला सेंसस आपको देखेंगे जनगणना 1931 से आज तक, तो बहुत मार खाने वाले, बहुत नाइंसाफ सहने वाले जितने एससी हैं उतने ओबीसी भी हैं। हालांकि एससी को कॉन्स्टिट्यूशन में रिजर्वेशन है, ओबीसी को कॉन्स्टिट्यूशन में रिजर्वेशन नहीं है। ओबीसी का रिजर्वेशन सिर्फ पार्लियामेंट्री एक्ट्स के तरफ से है और कहीं-कहीं कुछ स्टेट्स में ओबीसी का रिजर्वेशन बिल्कुल ना के बराबर है। सेंट्रल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में ओबीसी का रिजर्वेशन नहीं है। जो बहुत बड़े ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशंस हैं, जो जुडिशियरी है, जो डिफेंस है, जहां ओबीसी का रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है। तो हम ऐसा सोच के चलते हैं कि हम एक ग्रुप हैं, हम हिंदू हैं, हम मुस्लिम, ऐसा नहीं है। हिंदू में जितना जातीयता है, हिंदू में जितना डिस्क्रिमिनेशन है, जितना इनइक्वालिटी है, उतना मुस्लिम में भी है, उतना क्रिश्चियन में भी है। फॉर एग्जाम्पल, हिंदुस्तान का जो क्रिश्चियन है वो दो बड़े हिस्सों में बटे हुए हैं, एक कैथोलिक, दूसरा मेथोडिस्ट। कैथोलिक के दूसरे चर्च हैं, मेथोडिस्ट के अलग चर्च हैं। कैथोलिक के चर्च में कहीं-कहीं किसी गांव में मेथोडिस्ट को अलाउ नहीं है, एंट्री नहीं है, उसका पादरी अलग है, इसका पादरी अलग है। तो ये हमको समझना चाहिए कि इनइक्वालिटी जो है हिंदुस्तान के कल्चर में बहुत पहले से है। हम सबको मिलके लड़ना है, ये सिर्फ सरकार का काम नहीं है, ये मीडिया का कभी काम है। जब तक मीडिया ये समझ के चलेगी कि ये सिर्फ एक ग्रुप है, वो गलत है, वो होमोजीनियस ग्रुप नहीं है।